नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये एक सब्ज़ी है जिसको हम लोग कुंदरू बोलते हैं और कुंदरू एंटीऑक्सीडेंट का भी एक अच्छा खासा स्रोत माना जाता है। ये शरीर के तनाव को भी कम करता है और कुछ लोग तो इसे कच्चा भी खाते हैं और हम लोग तो इसकी सब्ज़ी बना के खाते हैं, सूखी या मसाले वाली। तो आज क्या करेंगे, kundru ki Sukhi sabji बनाएंगे जो कि हमारे खाने में एक साइड सब्जी का काम करेगा। तो चलिए वही बनाते हैं kundru ki Sukhi sabji, जो बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी सब्जी लगती है। बिल्कुल कम मसाला, बिना लहसुन प्याज की ये सब्जी है, तो आप लोग इसे बना के खा सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए लेंगे हम हाफ के जी कुंदरू। इसमें कुछ पका हुआ भी होता है जो कि पका हुआ खट्टा लगता है, इसलिए इसमें तीन से चार पका हुआ था जिसे हमने अलग कर दिया। ये बिल्कुल सफ़ेद है, इसे साफ करके गोल गोल स्लाइस में कट कर लेंगे। गैस ऑन करके कढ़ाई में हम डेढ़ चम्मच लेंगे सर्विंग स्पून से सरसों का तेल। तेल को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे हम चार सूखी लाल मिर्च। इसको फ़ोरन में डाल करके इसे हम पका लेंगे। और ये सूखी सब्जी का फ़ोरन भी बहुत अच्छा लगता है, कड़क कड़क। तो अब इसमें हम अपना कुंदरू जो है कटा हुआ वो डाल देंगे। काटने का भी इसमें दो साइज है, हम लोग ज़्यादातर ऐसे कट करते हैं और अगर मसाले वाली सब्जी बनाएंगे तब इसे हम जिस तरह से परवल कट करते हैं वैसे कट करते हैं। तो इस तरह से हम इसे छौंक करके और इसको हम बिना ढके हुए भूनेंगे क्योंकि इसमें पानी का मात्रा बहुत होता है। तो इसको खुले में ही हमें बनाना है। अब इसमें हम हल्का सा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो नमक हल्दी डालेंगे और साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे, जिससे कि हमारा सब्जी थोड़ा सा तीखा सा बने, चटपटा सा बने। और ये सब्जी जो है ना बिल्कुल झटपट बन जाता है, किसी भी चावल दाल सब्जी के साथ या पराठा के साथ साइड में इसे आप भून सकते हैं। और खुले में ही बनाइए, बहुत ही करारा, बहुत ही चटपटा बढ़िया सब्जी हमारा जो है बन के तैयार हो जाता है। और इसमें कोई ख़ास मसाला नहीं जाता है, बिल्कुल नमक हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए और इस तरह से इसे आप भून लीजिए और ये झटपट बन के तैयार भी हो जाता है।
और बनाना बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी भी तैयार होता है। इसे तेज़ आंच में हम इसे थोड़ा सा लाल कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा जो है सब्ज़ी तैयार हो रहा है। तो इसे हमेशा चलाते रखना है और इसमें थोड़ा सा ज़्यादा तेल डालिएगा तभी इसका बहुत ही अच्छा सब्ज़ी तैयार होता है। और हम लोग तो इसको कुंदरू बोलते हैं और आप लोग अपने तरफ इसको क्या नाम बोलते हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और इस तरह से देखिए हमारा जो है kundru ki Sukhi sabji झटपट बनके तैयार हो गई है। इसके, इसे पराठा के साथ भी बहुत ही अच्छा लगता है, चावल दाल के साथ भी अच्छा लगता है इसे। तो अभी हमारा जो है सब्ज़ी तैयार हो गया, इसमें एक्स्ट्रा तेल नज़र आ रहा है तो इस तरह से आप चारों साइड कर दीजिएगा तो एक्स्ट्रा तेल निकल आएगा। और ये आपको kundru ki Sabji जो है ना बहुत ही बढ़िया बन के तैयार है। रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करें।